Hello students, welcome to IT smart world. Adobe illustrator tutorial series का लेक्चर नंबर 15 है। पिछली वीडियो में हमने मेश टूल के बारे में पढ़ा था और आज की इस वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले रेक्टेंगल टूल में जाएंगे और यहाँ से स्टार टूल को सेलेक्ट कर लेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर आके क्लिक करेंगे। इसके जो पॉइंट्स है वो 35 कर लेंगे और फिर यहाँ से ओके कर देंगे। तो ये हमारे पास स्टार इंसर्ट होके आ जाएगा। और फिर यहाँ से सिलेक्शन टूल पर क्लिक करेंगे, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ स्टॉक में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो स्टॉक है वो ऊपर आ जाएगा। फिर यहाँ ग्रेडियंट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर हमारे स्टॉक में ग्रेडियंट अप्लाई हो जाएगा। और फिर यहाँ से एलिप्स टूल को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर एक सर्कल बना लेंगे। उसके बाद में यहाँ फिल पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा फिल जो है वो ऊपर आ जाएगा। और फिर इसमें ग्रेडियंट अप्लाई करेंगे। ग्रेडियंट अप्लाई करने के लिए यहाँ ग्रेडियंट में जाएंगे, इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से रेडियल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। अब हम इसमें कलर फिल करेंगे। कलर फिल करने के लिए यहाँ स्लाइडर में आएंगे, इस कलर बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे और इसमें जो भी कलर फिल करना है उस कलर को खींच के इसमें लाके छोड़ देंगे तो ये कलर इसमें फिल हो जाएगा। यहाँ पर व्हाइट कलर फिल करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ से व्हाइट कलर को खींच के यहाँ पर लाके छोड़ देंगे। और फिर यहाँ पर एक कलर बॉक्स बढ़ा लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास कलर बॉक्स जो है वो इंसर्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से पिंक कलर को खींच के यहाँ पर लाके छोड़ देंगे तो इसमें पिंक कलर फिल हो जाएगा। और इन सभी कलर को एडजस्ट कर लेंगे, इस कलर बॉक्स पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ कलर में इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे, इसका जो कलर मोड है वो एच एस बी सेलेक्ट कर लेंगे। और फिर उसके बाद में इसको थोड़ा सा यहाँ से डार्क कर लेंगे, इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे तो जो हमारा कलर है वो डार्क हो जाएगा। और फिर इस कलर बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे और इसको थोड़ा सा लाइट कर लेंगे। उसके लिए इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे तो जो हमारा कलर है वो थोड़ा सा लाइट हो जाएगा। इस पॉइंट को इधर बढ़ा लेंगे ताकि जो हमारा कलर है वो थोड़ा ज़्यादा एरिया कवर करे और इतना कंप्लीट है। और फिर स्टार को सेलेक्ट कर लेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारा जो स्टार है वो सेलेक्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ ग्रेडियंट में जाएंगे, इस पर क्लिक कर देंगे तो इसका जो कलर है वो इसमें फिल हो जाएगा। और फिर इसका स्टॉक नन कर देंगे। स्टॉक नन करने के लिए स्टॉक में जाएंगे और यहाँ नन पे क्लिक कर देंगे तो जो इसका स्टॉक है वो नन हो जाएगा। और फिर उसके बाद में इस सर्कल को सेलेक्ट करेंगे और इसको डिलीट कर देंगे। और फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ से स्टाइलाइज में जाएंगे और यहाँ राउंड कॉर्नर पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारे पास ऑप्शन ओपन हो जाएगा। इसका रेडियस जो है वो 20 कर लेंगे और यहाँ से प्रीव्यू ऑप्शन ऑन कर लेंगे ताकि हमको यहाँ पर प्रीव्यू दिखाई दे। और फिर उसके बाद में इसको ओके कर देंगे तो जो इसके नोड है वो राउंड हो जाएंगे। और फिर उसके बाद में इसको सेलेक्ट करेंगे, एडिट में जाएंगे और यहाँ से इसको कॉपी कर लेंगे, फिर से एडिट में जाएंगे और यहाँ से इसको पेस्ट इन फ्रंट कर लेंगे।
या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल एफ बटन प्रेस कर देंगे तब भी पेस्ट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में इसको छोटा कर लेंगे। कीबोर्ड से अल्ट और शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे और फिर इस पॉइंट से इसको छोटा कर लेंगे। उसके बाद में इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे, ऑब्जेक्ट में जाएंगे और फिर यहाँ ब्लेंड में जाएंगे और यहाँ से ब्लेंड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास ब्लेंड ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और फिर उसके बाद में यहाँ से स्पेसिंग में जाएंगे, इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से स्पेसिफाइड स्टेप्स को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से इसके स्टेप्स जो है वो हंड्रेड कर लेंगे, इसको ओके कर देंगे। फिर से ऑब्जेक्ट में जाएंगे, ब्लेंड में जाएंगे और यहाँ से मैप पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ब्लेंड इफेक्ट अप्लाई हो जाएगा। और फिर इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ से डिस्टॉर्ट एंड ट्रांसफॉर्म में जाएंगे और फिर यहाँ से पकर एंड ब्लॉट पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारे पास ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और यहाँ से प्री ऑप्शन ऑन कर लेंगे और यहाँ पर माइनस सेवनटीन डालेंगे और फिर ओके कर देंगे। फिर से इफेक्ट में जाएंगे, डिस्टॉर्ट एंड ट्रांसफॉर्म में जाएंगे और यहाँ से roughen option को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से प्री ऑप्शन ऑन करेंगे और इसके जो पॉइंट्स हैं वो स्मूथ रखेंगे और यहाँ से डिटेल जीरो कर देंगे और इसका साइज जो है वो एटीन कर लेंगे और फिर ओके कर देंगे। इतना करने के बाद में इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको आइसोलेट सेलेक्टेड ग्रुप पे क्लिक कर देंगे और फिर उसके बाद में इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और शिफ्ट के साथ में इसको ऊपर की तरफ मूव कर लेंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ पर ये जो ग्रे कलर की पट्टी आ रही है इस पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑफ हो जाएगी। और यहाँ से एलिप्स टूल को सेलेक्ट करेंगे और एक सर्कल बना लेंगे। यहाँ पर भी ग्रेडियंट अप्लाई करेंगे। ग्रेडियंट अप्लाई करने के लिए यहाँ ग्रेडियंट पे जाएंगे, इस कलर बॉक्स को डिलीट कर देंगे, इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से ग्रेडियंट टूल को सेलेक्ट करेंगे और इसका जो कलर है वो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। इसको जूम कर लेते हैं और फिर उसके बाद में इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेंगे। जब हम माउस का पॉइंट यहाँ पर लेकर जाएंगे तो हमारे पास रोटेट का ऑप्शन आएगा और फिर हम इसको रोटेट कर लेंगे। इसको उठा के यहाँ पर रखेंगे और इसका जो कलर है वो थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसको इस तरह से खींच देंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ से सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे और यहाँ ट्रांसपेरेंसी में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ नॉर्मल के साइड में जो पॉइंट है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से मल्टीपल पे क्लिक कर देंगे तो इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है वो मल्टीपल हो जाएगी। और फिर उसके बाद में कीबोर्ड से कंट्रोल जीरो बटन प्रेस करेंगे, इसको उठा के यहाँ पर लाके सेट कर देंगे। इसका कलर थोड़ा सा और लाइट कर लेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ ग्रेडियंट में जाएंगे, इसको थोड़ा सा लेफ्ट की ओर मूव करेंगे और फिर इसकी एक कॉपी निकालेंगे, इसको यहाँ पर रखेंगे और फिर इन दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे और इसको ग्रुप कर देंगे। कीबोर्ड से कंट्रोल जी बटन प्रेस करेंगे तो ये ग्रुप हो जाएगा। इसको यहाँ सेंटर में सेट कर लेंगे और फिर यहाँ से एलिप्स टूल को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर एक सर्कल बनाएंगे, इसका कलर चेंज कर देंगे, ग्रेडियंट में जाएंगे और यहाँ से इसका जो टाइप है वो लीनियर सेलेक्ट करेंगे, इसमें ये वाला कलर फिल करेंगे और इसमें व्हाइट कलर। इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे, इसकी एक कॉपी निकालेंगे और इसको छोटा कर लेंगे। इसमें ये वाला कलर फिल करेंगे और यहाँ से इसको थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। इसकी एक और कॉपी निकालेंगे, इसमें ब्लैक कलर फिल कर लेंगे। इसको भी छोटा करेंगे, इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से एलिप्स टूल को सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर एक सर्कल बना लेंगे। इसमें व्हाइट कलर फिल करेंगे और इसको उठा के यहाँ पर सेट कर लेंगे। इसकी एक कॉपी निकालेंगे और इसको यहाँ पर रखेंगे, थोड़ा सा छोटा कर लेंगे और इसको नीचे सेट कर देंगे। उसके बाद में इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे और ग्रुप कर देंगे और फिर इस पर राइट क्लिक करेंगे, ट्रांसफॉर्म में जाएंगे और यहाँ से रिफ्लेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ वर्टिकल पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ प्री ऑप्शन ऑन कर लेंगे और फिर उसके बाद में यहाँ से कॉपी पे क्लिक कर देंगे तो हमारे पास कॉपी निकल जाएगी। शिफ्ट के साथ में इसको मूव कर लेंगे और यहाँ पर लाके सेट कर देंगे। उसके बाद में कीबोर्ड से कंट्रोल जीरो बटन प्रेस करेंगे, इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे और ग्रुप कर देंगे। इसको छोटा करेंगे और यहाँ पर लाके सेट कर देंगे, थोड़ा सा और छोटा कर लेंगे और फिर उसके बाद में जो पीछे शैडो वाला इफेक्ट दिखाई दे रहा है इसको सेलेक्ट करेंगे और शिफ्ट के साथ में इसको सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ से हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से वर्टिकल अलाइन सेंटर पे क्लिक कर देंगे और फिर उसके बाद में इस पे क्लिक करेंगे और डाउन एरो से थोड़ा सा नीचे कर लेंगे। इतना करने के बाद में यहाँ से एलिप्स टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एक सर्कल बना लेंगे और फिर इसमें ऑरेंज कलर फिल करेंगे। यहाँ से मेश टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आके क्लिक कर देंगे और फिर उसके बाद में इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसमें येलो कलर फिल कर लेंगे। इस पर क्लिक कर देंगे तो ये कलर इसमें फिल हो जाएगा और फिर उसके बाद में येलो कलर को थोड़ा सा लाइट कर लेंगे। लाइट करने के लिए इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पर रख देंगे तो जो हमारा कलर है वो लाइट हो जाएगा और फिर इसको उठा के यहाँ पर सेट कर देंगे। उसके बाद में इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे और ग्रुप कर देंगे। कीबोर्ड से कंट्रोल जी बटन प्रेस करेंगे तो ये ग्रुप हो जाएगा और फिर उसके बाद में इसकी कॉपी निकालेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको आइसोलेट सेलेक्टेड ग्रुप पे क्लिक कर देंगे तो ये जो है ये आइसोलेट हो जाएगा, यानी कि जितना हम सेलेक्ट रखेंगे सिर्फ उतना ही रहेगा, बाकी सारा आइसोलेट हो जाएगा। और फिर उसके बाद में इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर इसका जो भी कलर रखना है वो कलर यहाँ पर फिल कर लेंगे। जैसे कि हमको यहाँ पर ये वाला कलर फिल करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और खींच के इस पर लाके छोड़ देंगे और फिर उसके बाद में यहाँ पर जो भी कलर फिल करना है उस कलर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर लाके छोड़ देंगे तो ये कलर इसके अंदर फिल हो जाएगा। और अगर ये वाला कलर नहीं फिल करना है, कोई दूसरा करना है तो उसके लिए यहाँ से जो भी कलर फिल करना है उसको सेलेक्ट करेंगे और खींच के यहाँ पर लाके छोड़ देंगे। और अगर कलर की सेटिंग करना है, जैसे कि हमको ये कलर थोड़ा सा डार्क या लाइट चाहिए तो उसके लिए यहाँ से हम लाइट और डार्क कर सकते हैं। जितना लाइट करना है या फिर जितना डार्क करना है वो यहाँ से कर लेंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ पर ये जो शैडो इफेक्ट है इसको सेलेक्ट करेंगे और इसका भी कलर चेंज कर देंगे। यहाँ कलर में जाएंगे और इसमें ये वाला कलर फिल कर देंगे और इस पॉइंट को यहाँ पर रखेंगे और इसको यहाँ पर रखेंगे। और फिर उसके बाद में यहाँ पर ये जो ब्राउन कलर की पट्टी आ रही है इस पर क्लिक कर देंगे तो जो आइसोलेट ऑप्शन है वो हट जाएगा। उसके बाद में यहाँ से रेक्टेंगल टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर रेक्टेंगल बना लेंगे और फिर इसमें ब्लैक कलर फिल कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ से सिलेक्शन टूल पे क्लिक करेंगे और फिर इस पर राइट क्लिक करेंगे, अरेंज में जाएंगे और यहाँ से सेंड टू बैक पे क्लिक कर देंगे तो जो हमारा रेक्टेंगल है वो पीछे चला जाएगा। और अब हमारी डिज़ाइन कंप्लीट बन चुकी है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.